Hellcat.
अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आज हम आपको कमर की साइड डिज़ाइनिंग बनाना सिखाएंगे। उसकी डिज़ाइनिंग के लिए हमारे पास ये कपड़ा है। इसकी हमने चौड़ाई चार या हमारे पास इधर पौने चार इसकी चौड़ाई है और लेंथ हमने साढ़े छत्तीस इंच रखी है। हमने शर्ट से तीन चार इंच इसकी लेंथ ज़्यादा रखनी है इस पट्टी की, क्योंकि जब डिज़ाइनिंग करते हैं तो इसकी लंबाई और चौड़ाई में थोड़ा फ़र्क आ जाता है। हमने तिरछे रुख के इसके प्लेट डालने हैं। कपड़े को बिल्कुल तिरछा रख के इसके किनारे के ऊपर सिलाई लगानी है। सिलाई बिल्कुल इसके किनारे के ऊपर आए। ये देखें, इसकी सिलाई बिल्कुल किनारे के ऊपर है। इसी तरह हम दूसरी सिलाई लगाएंगे। सेंटर आप चाहें एक इंच छोड़े, आधा इंच छोड़े या पौना एक इंच। मैं इधर पौने एक इंच का सेंटर इसका छोड़ूंगी। अपनी मर्ज़ी है, जितना मर्ज़ी आप इसका डिस्टेंस छोड़ें। और दूसरी सिलाई भी ऐसे ही लगानी है, बिल्कुल किनारे के ऊपर। इसी तरह हम ये सिलाइयाँ लगाते जाएंगे। बिल्कुल ऐसे ही हमने सारी सिलाइयाँ लगानी है फुल पट्टी पे। ये देखें, हमारी पट्टी बिल्कुल रेडी है। सारे प्लेट्स हमने डाल लिए हैं। इसको तिरछे रुख के प्लेट कहते हैं। अब इसकी प्रेस लगाएंगे। ये देखें, हमारी ये प्रेस भी लग गई है। अब हम इसके ऊपर इस कपड़े की डिज़ाइनिंग करेंगे। आप चाहें तो इसकी ये पाइपिंग भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं इधर पाइपिंग नहीं लगाऊंगी। मैं इसके ऊपर थोड़ी चौड़ी सी पट्टी करके लगाऊंगी, एक एक पैर की यहाँ पे।
यूँ करके इतनी चौड़ाई में मैं इसके ऊपर पट्टी लगाऊंगी। पैर पैर की सिलाई लगाएंगे। अपनी मर्ज़ी है, आप पाइपिंग भी लगा सकते हैं, पट्टी भी लगा सकते हैं। ये देखें, ये हमारा एक्स्ट्रा पीस है। ये हमारे पास शर्ट पीस है, शर्ट का फ्रंट हिस्सा है। इसकी हमने ये तय लगा ली थी। इसकी कमर, हिप, इसके चौक, ये सारे हमने तय लगा ली थी। ये देखें, चेस्ट, कमर, हिप, जितनी हमारी ये फिटिंग है ना, हमने उधर तक निशान लगा के इसको तय लगा देनी है, ताकि जब हम पट्टी लगाएं हमें कोई मसला ना बने, फिटिंग से आगे या फिटिंग से थोड़ी हट के हमारी सिलाई ना लगे, बिल्कुल फिटिंग के ऊपर इसकी सिलाई आए। अब हमने इसके ऊपर ये देखें, इसके किनारे के ऊपर हम सिलाई लगाएंगे, ये वाली। सिलाई भी हमारी लग गई है। अब हम इसको जितना आपने कपड़ा बाहर रखना है उतना रख के आप प्रेस लगा लें, आपकी अपनी मर्ज़ी है। इसको फोल्ड करें, प्रेस लग गई है हमारी। हमने इधर ये ये जो निशान लगा हुआ है, हमने अढ़ाई इंच का इसका निशान लगाया। सारी पट्टी पे हमने अढ़ाई इंच के निशान लगा लेने हैं, जितनी पट्टी हमारी बाहर की तरफ आए। अब इस पट्टी को हम शर्ट के ऊपर लगाएंगे। जितना हमने पट्टी के ऊपर निशान लगाया अढ़ाई इंच का, उतना ही हम इधर लगाएंगे, चेस्ट के निशान से स्टार्ट करके इधर रख के अढ़ाई इंच का हम इधर निशान लगाएंगे। अब इस पट्टी को इसके ऊपर रख के निशान तक हम सिलाई लगाएंगे। जो हमने अढ़ाई इंच के ये निशान लगाए हैं, ये निशान और जो फिटिंग के नीचे तय लगाई है, ये दोनों सेम आनी चाहिए, बराबर आनी चाहिए। बिल्कुल फिटिंग के निशान के ऊपर ये सिलाई आए। आपने इस बात का ध्यान रखना है कि जब हमने डिज़ाइनिंग करनी है, डिज़ाइनिंग के लिए ये कपड़ा लेना है, ये आड़ा हो या तिरछा हो, ये बिल्कुल सीधी Patti नहीं लेनी। जब हमने इसको लगा के इसकी प्रेस लगानी है, अगर हमारी Patti बिल्कुल सीधी होगी हमारी Patti की शेप नहीं बनेगी। आड़े कपड़े को जैसे जिस तरह मोड़ेंगे ये मुड़ जाएगा, लेकिन सीधी Patti नहीं मुड़ेगी। हमारी Patti लग गई है। इसी तरह हम दूसरी साइड पे भी लगाएंगे। ये Patti भी लग गई है। अब इसको हम शावर लगाएंगे। शावर लगा के हम इसको प्रेस लगा देंगे। ये देखें, हमने इसको शावर लगा के इसके प्रेस लगाई है। जब हम इसको इस ग्रीन Patti के ऊपर हम सिलाई लगा देंगे तो हम ये वाली सिलाई उधेड़ के दोबारा लगाएंगे, फिर इसमें कोई बाल वगैरह नहीं आएगा। ग्रीन Patti के किनारे के ऊपर हमने सिलाई लगानी है। ये कपड़े को बिल्कुल सीधा रख के आगे की तरफ खींच के ये देखें, दूसरी साइड पे भी हम इसी तरह सिलाई लगाएंगे। अब हम इसको उधेड़ेंगे, उधेड़ के हम इसकी दोबारा सिलाई लगाएंगे, फिर ये बिल्कुल नीट आएगी, इसमें कोई बाल वगैरह नहीं आएगा। आप ये देख सकते हैं इसमें कोई बाल वगैरह नहीं है, कितनी नफीस लगी है।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको मिलती रहे। Like करें और अपने दोस्तों के साथ Share भी करें।